नाजरीन आदाब, खैर मकदम है आप सभी का NCERT के लाइव इंटरैक्टिव सेशन में। मैं हूं आपकी मेज़बान सिमरन सिंह और आप सभी दर्शक हमारा यह कार्यक्रम देख रहे हैं ई विद्या के चैनल नंबर 10 पर। और दर्शकों, अगले आधे घंटे के लिए उर्दू का ये सत्र हम लेकर आए हैं 10वीं जमात के तलबा के लिए। और इससे पहले कि आज का विषय हम आपको बताएं, एक विशेष जानकारी G20 से जुड़ी हुई हमारे सभी दर्शकों के लिए। We are proud of the fact that India assumed the G20 presidency and will convene the G20 Leaders Summit for the first time in the country in this year, that's 2023. The nation is deeply committed to democracy and multilateralism. India's G20 presidency is a watershed moment in her history, as it seeks to play a very important role by finding global pragmatic solutions for the well-being of everyone and in doing so, manifesting the true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam, or should I say the world is one family. तो चलिए फिर से रुख करते हैं अपने उर्दू के इस सत्र की ओर और आपको बताते हैं कि क्या मौजू है आज के इस सत्र का। तो आज हम पढ़ने वाले हैं Zauq ki Ghazal और इसी विषय पर और मालूमात फराहम करने के लिए स्टूडियो में हमारे साथ उपस्थित हैं प्रोफेसर मोहम्मद मौसमुद्दीन सर। आदाब सर।
शुक्रिया बहुत बहुत बच्चों, आपका भी इस्तकबाल इस प्रोग्राम में, आपको भी आदाब।
सर आपका इस्तकबाल करते हैं हम इस कार्यक्रम में।
शुक्रिया।
Sir department of education and languages यानी भाषा शिक्षा विभाग NCERT नई दिल्ली से हैं। और दर्शकों, इस पूरे कार्यक्रम के दौरान यदि ऐसे कोई भी सवाल हैं जो आपके जहन में आते हैं, कुछ भी आप हमसे पूछना चाहते हैं, हमारे साथ साझा करना चाहते हैं, तो एक कॉन्टैक्ट नंबर आप सभी की स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है, इसे ज़रूर नोट डाउन कीजिए, eight eight zero, eight eight zero zero four four zero five five nine. और 10वीं जमात के तलबा के लिए हमारी ऑफिशियल मेल आईडी है आपकी स्क्रीन पर, dth.class10@ciet.nic.in। तो चलिए इस सत्र का आगाज़ करते हैं। और सर, जो हम आज पढ़ने वाले हैं Zauq ki Ghazal, सबसे पहले तो ये जानना चाहते हैं कि गज़ल किसे कहते हैं।
बहुत ज़रूरी है गज़ल को समझने के लिए। इस गज़ल को समझने के लिए गज़ल क्या है इस पे बात करना बहुत ज़रूरी समझता हूँ। गज़ल जैसा कि हम जानते हैं कि किसी भी ज़बान के लिटरेचर को दो हिस्सों में तकसीम किया जाता है, प्रोज़ और पोएट्री। अगर हम उर्दू में बात करें तो इसे नस्र और नज़्म या शायरी कह सकते हैं। और फिर इन दोनों के बहुत सारी जो है डायमेंशंस होते हैं, बहुत सारी इसके अक़साम होती हैं। तो यहाँ सिर्फ अगर हम शायरी की बात करें तो शायरी की बहुत सारी जेनर्स होते हैं, जिनके उसके और बहुत सारी असनाफ़ होती हैं, लिटरेरी फार्म्स होती हैं। तो शायरी में जैसे चार बड़ी असनाफ़ अगर हम कहें तो गज़ल है, कसीदा है, मरसिया है, मसनवी है, इसके अलावा रुबाई क़ता वगैरह है। तो आज सिर्फ गज़ल पे हम बात करेंगे। गज़ल पे बात, किसी भी सिन्फ़ पे बात करने के लिए हमें दो तरह से गौर करना होता है। नंबर एक तो यह कि क्या बात कही जा रही है और दूसरी चीज़ यह कि कैसे कही जा रही है। यही क्या और कैसे जो है किसी भी सिन्फ़ का के बारे में बहुत अहम जानकारी होती है। तो गज़ल में क्या बात कही जा रही है, जो उसके कंटेंट या उसके मौजू से ताल्लुक़ होता है और बात कैसे कही जा रही है, वो उसके फ़ार्म से यानी तरीक़ेकार से मुतल्लिक़ होता है। तो गज़ल का तरीक़ेकार अपना ये होता है कि इसमें दो मिसरे होते हैं। इसके पहला गज़ल तो मुख्तलिफ़ अशार का मजमुआ होती है, यानी बहुत सारी इसमें कपलेट्स होते हैं, अशार होते हैं और हर शेर अपने आप में मुकम्मल होता है। और गज़ल का पहला शेर मतला कहलाता है। मतला कहते हैं तुलू होने की जगह, यानी कोई चीज़ शुरू होने की जगह। तो मतले में ख़ास बात ये होती है कि हर गज़ल में काफ़िया और रदीफ़ होते हैं और मतले में यानी पहले शेर के दोनों मिसरों में काफ़िया और रदीफ़ की पाबंदी की जाती है और गज़ल के बकिया अशार में सिर्फ दूसरे मिसरे में काफ़िया और रदीफ़ की पाबंदी की जाती है, पहले मिसरे में नहीं होती। ले और अगर गज़ल के पहला मतले के बाद दूसरा मतला भी है, यानी दूसरे मिसरे में दूसरे शेर में भी रदीफ़ और काफ़ी की पाबंदी की गई हो तो उसे हुस्न मतला कहते हैं या ज़ेब मतला कहते हैं। इसी तरह मतले सानी भी कहते हैं उसको, या मतले सालिस भी हो सकता है अगर तीसरा शेर भी इसी तरह का है कि दोनों में मिसरों में रदीफ़ और काफ़ी की पाबंदी की गई है। तो ये तो हो गया मतला और मतले के बाद मतले के साथ साथ हमने काफ़ी और रदीफ़ की वजाहत की। अभी हम उसके आगे वजाहत करेंगे जब इस गज़ल को पढ़ेंगे। इसके अलावा जो है हर गज़ल का हर शेर मुकम्मल होता है अपने आप में, यानी कोई भी बात सिर्फ दो मिसरों में मुकम्मल कर दी जाती है और आम तौर पर गज़ल के हर एक शेर को समझने के लिए दूसरे शेर की ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन ऐसा बहुत कम होता है। कभी कभी एक शेर का मतलब दूसरे शेर से कनेक्ट होता है, यानी उसको समझने के लिए दोनों मिसरों दोनों अशार को मिलाकर समझने की ज़रूरत पड़ती है। इन अशार को आपस में क़ता बंद अशार कहते हैं। गज़ल का आखिरी शेर मक्ता कहलाता है। मक्ता कहते हैं क़ता होने की जगह, जहाँ जो है गज़ल ख़त्म हो रही है। क़ता करना मतलब ताल्लुकात क़ता करना, ताल्लुकात ख़त्म करना, तो उसी से क़ता से मक्ता बना हुआ है। मक्ता जो है गज़ल का आखिरी शेर होता है और मक्ते में शायर का तखल्लुस होता है, जैसे तखल्लुस जिसको हम पेन नेम कहते हैं वो होता है। जैसे शेख मोहम्मद इब्राहीम, शायर का नाम शेख मोहम्मद इब्राहीम Zauq है, Zauq शेख मोहम्मद इब्राहीम है और Zauq उनका तखल्लुस है, तो उन्होंने अपने तखल्लुस को इस गज़ल में इस्तेमाल किया है। तो गज़ल की बहुत गज़ल का अपना एक फ़न होता है, इसके मौज़ूआत की कोई पाबंदी नहीं की जाती है। और गज़ल के लुग़वी माने जो हैं हुस्न इश्क की बातें करना, औरत की बातें करना, औरतों की बातें करना या औरतों से बातें करना, लेकिन ये इसका बहुत मखसूस और महदूद मानों में ये मतलब लिया जाता रहा है। इसमें रिंदी व सरमस्ती की बात भी होती है, तसव्वुफ़ पे भी इज़हार ख़्याल होता है, ज़िंदगी के दूसरे मसाइल को भी इसमें समोचा समोया गया है। लेकिन गज़ल का जो मौजूदा कंसेप्ट है वो इसको आशिकी के मैदान से निकल कर अपना दायरा बहुत वसी कर लिया है और दुनिया का कोई ऐसा मौजू नहीं है जो गज़ल का मौजू न बन सके। जो है <clears throat> जैसे एक शेर को हम लेते हैं और गज़ल सोचने समझने का अंदाज़ भी होता है कि एक ही बात को मुख्तलिफ़ शायरों ने मुख्तलिफ़ तरीके से सोचा है।
तो जी।
एक शेर हम लेते हैं जैसे एक एक शहंशाह ने बनवा के हँसी ताजमहल, एक शहंशाह ने बनवा के हँसी ताजमहल सारी दुनिया को मोहब्बत की निशानी दी है। लेकिन उसी ताजमहल को दूसरा शायर दूसरे ज़ाविये से देखता है कि एक शहंशाह ने बनवा के हँसी ताजमहल, हम गरीबों की मोहब्बत का उड़ाया है मज़ाक।
हम्म।
देखिए मज़े के नज़रिया बदल गया, ताजमहल अपनी जगह पर है, सब कुछ अपनी जगह पर है, लेकिन नज़रिया बदल गया तो एक चीज़ को किस तरह से हम हाँ सोच सकते हैं।
जी। हम्म। कहने का ढंग बदल गया।
तो जहाँ न सोचने का नज़रिया बदल जाता है वहाँ हमें कभी मायूसी भी होती है और सोचने का नज़रिया अगर पॉजिटिव हो तो हमारी मायूसी जो है खुशी में तब्दील जो है हो जाती, बदल जाती है, पुरउम्मीद बदल जाती है।
बिल्कुल।
तो यह गज़ल का मौज़ूआत, लेकिन आज के गज़ल का जो मौज़ू शुरू में रहा है अब उससे बहुत अलग हो गया है। ये गज़ल की अपनी एक तारीख़ रही है, ये कसीदों से निकली है। कसीदा जब अरबी ज़बान में कहे जाते तो वहाँ से जब ईरान में एक चीज़ सिन्फ़ आई तो वहाँ उन लोगों ने चूँकि उसमें जो है तशबीब होती थी, उस तशबीब के अशार में मुख्तलिफ़ ख़यालात बन कलमबंद किए जाते थे, तो शोरा उनको जो है आज़ादी होती थी, तो वही चीज़ एक अलग से तशबीब को अलग करके बाकायदा गज़ल की सिन्फ़ बन गई और वो उर्दू में बहुत मकबूल हुई, फ़ारसी में भी मकबूल हुई, उसके तवस्सुत से उर्दू में भी आई। और आज हम देखते हैं कि कोई भी शायर अगर शायरी शुरू करता है तो सबसे पहले वो गज़ल कहता है, उसके बाद कोई और दूसरी सिन्फ़ कहता है।
जी।
इतनी गज़ल एक बहुत मकबूल सिन्फ़ है, बहुत तवाना सिन्फ़ है, बहुत ताकतवर सिन्फ़ है और ये कि इसको तहज़ीबी एक इसका ताल्लुक़ है। यानी अगर हम तहज़ीब को अपनी परखना चाहें, देखना चाहें तो गज़ल वो वाहिद सिन्फ़ है कि गज़ल के मुख्तलिफ़ मौज़ूआत के हवालों से ही हम अपना जायज़ा ले सकते हैं, अपनी तहज़ीब का जायज़ा ले सकते हैं। तो इसमें गज़ल में मतला होता है, रदीफ़ काफ़िया है, रदीफ़ है, मक्ता है, तख़ल्लुस है, इनके मौज़ूआत हैं, ये सारी चीज़ें गज़ल के, के कहलाती हैं बन के जो है गज़ल के। तो ये देखिए हमारी नवाए उर्दू की दसवीं जमात की किताब में यह गज़ल शामिल है जो आज हम पढ़ने जा रहे हैं। और इस इसके पहले कि अगर हम गज़ल पे और बात करें, और हम चाहते हैं कि थोड़ा सा जो शेख मोहम्मद इब्राहीम के बारे में बात कर ली जाए, जो इनका तख़ल्लुस Zauq था। तो शेख मोहम्मद इब्राहीम यानी Zauq की पैदाइश सत्रह सौ अट्ठासी दिल्ली में हुई थी और अठारह सौ चौवन में इनकी वफ़ात दिल्ली में हुई, यानी उनका पूरा ज़माना दिल्ली में ही गुज़रा। इनका पूरा नाम शेख मोहम्मद इब्राहीम था और Zauq तख़ल्लुस करते थे। तख़ल्लुस से कहते हैं पेन नेम को आमतौर पे। इनकी इब्तदाई तालीम मकतब में हुई। उस वक्त इनको बहुत मशहूर उस्ताद थे हाफिज़ ग़ुलाम रसूल शौक़ से, और उनसे ये तालीम हासिल की। वो वो ख़ुद शायर थे और शेरी शायरी का जो शौक़ पैदा हुआ इनको Zauq को, उन्हीं के सोहबत से हुआ, उसी मकतब से हुआ। और चूँकि इनका बहुत अच्छा ज़हन था, बहुत अच्छी सलाहियत इनकी थी, तो इनके अंदर शेर गोई का Zauq बचपन से ही पैदा हो गया। बाद में दूसरे मदरसे में शामिल हुए तो अब्दुल रज़ाक साहब तो वहाँ उनके मदरसे में दाखिल हुए, वहाँ से भी उन्होंने मज़ीद तालीम हासिल की और मज़ीद अपने शायरी को इन्होंने जिल जिला बख्शी। यही इसी मदरसे में एक मौलाना मोहम्मद बाकर से मुलाकात हुई। मौलाना मोहम्मद बाकर एक बहुत अहम नाम है उर्दू सहाफ़त का, जिन्होंने उर्दू सहाफ़त की इब्तिदा की और उनसे जब मुलाकात हुई तो उन्होंने उनके तवस्सुत से मुलाकात इनकी शाह नसीर से हुई। शाह नसीर उस वक्त बहुत के बहुत बड़े शायर थे और उन्होंने उनसे इसलाह लेने का काम किया और शाह नसीर जो है बहादुर शाह ज़फ़र के दरबार से भी वाबस्ता रहे और इन्हीं के तवस्सुत से, यानी शाह नसीर के तवस्सुत से ही इन्होंने लाल किला के दरबार तक इनकी रसाई हुई, यानी बहादुर शाह ज़फ़र से इनकी मुलाकात हुई। और जब बहादुर शाह ज़फ़र को उस्ताद के पहुँचे वहाँ तक जाके मिले तो बहादुर शाह ज़फ़र ख़ुद शायर थे, बादशाह भी थे और शायर भी थे, वो बहुत अच्छे शायर थे, उनके कई दीवान हैं।
जी।
तो बहादुर शाह ज़फ़र को ये महसूस हुआ कि इनको अपना उस्ताद मना मान लिया जाए शायरी में, तो Zauq बहादुर शाह ज़फ़र के उस्ताद रहे और उनकी खिदमत में जब कसीदा पेश किया लिख कर तो कसीदा बहुत अच्छा था और बहादुर शफ़ा बहादुर शाह ज़फ़र ने उनको मलिकुश शोरा का ख़िताब दिया, यानी शायरों के बादशाह।
हम्म।
उस ज़माने में ख़िताबात देने का बहुत आम रिवाज था और किसी भी बात पे अगर आप बादशाह को खुश खुश कर दीजिए, नवाबिन को खुश कर दीजिए तो कोई ना कोई ख़िताब आमतौर पर मिलता रहता था। ख़ान बहादुर का ख़िताब मिल गया, इनको मलिकुश शोरा यानी शायरों का बादशाह का ख़िताब मिला था। कसीदा गोई में इनको बहुत महारत थी। ये फ़ारसी का एक मशहूर शायर ख़ाकानी गुज़रा है, उसने कसीदे में बहुत अहम नाम पैदा किया था, तो ख़ाकानी हिंद का ख़िताब मिला, यानी हिंदुस्तान का ख़ाकानी। कसीदा गोई में इतनी महारत थी और कसीदा कहना लिखना आसान बात नहीं है, आसान उसमें बड़ी महारत की ज़रूरत होती है, बहुत सारे मुख्तलिफ़ उलूम व फ़नून पर दस्तरस होनी चाहिए, दस्तगाह होनी चाहिए और मालूमात होनी चाहिए। तो ये सारी खूबियाँ जो है मिर्ज़ा मोहम्मद इब्राहीम Zauq में थी। तो इन्होंने जो कसीदा बहादुर शाह ज़फ़र की खिदमत में पेश किया उसकी बिना पर उनको ख़ाकानी हिंद का ख़िताब मिला। इनका इल्म बहुत वसी था, अरबी भी जानते थे, फ़ारसी भी जानते थे, तो दीगर इनके जो मशरक़ी उलूम थे उसमें भी इनको महारत हासिल थी। और ये अगर शख्सियत के एतबार से देखा तो बहुत मिलनसार और बामुरव्वत इंसान थी जो है, यानी कहीं ना कहीं इनकी शख्सियत सब मिला के जो है पढ़े लिखे तो थे ही, काफ़ी अच्छी महारत भी थी।
हम्म।
तो इनको देखा जाए तो बहादुर शेख शेख मोहम्मद इब्राहीम Zauq जो है बहुत आला पाए के शायर थे। इनका असल मैदान तो कसीदा है, कसीदे में इन्होंने जो महारत हासिल, लेकिन गज़ल के कसीदे के साथ साथ गज़ल में में भी इन्होंने तबा आजमाई की, इनकी गज़लें भी बहुत मशहूर हुई, लेकिन ज़्यादातर शोहरत इनको कसीदे की वजह से मिली। तो यह एक बहादुर शाह ज़फ़र का ज़्यादा मुख्तसर तारुफ़ था जो है। अब गज़ल पे यहाँ बात हो गई है, चूँकि कसीदे के इसमें रदीफ़ है, काफ़िया है, अब उसकी वजाहत की ज़रूरत नहीं हो रही यहाँ पर। तो अब आइए देखिए, हम चलते हैं शेख मोहम्मद इब्राहीम Zauq के बारे में बात हो गई है। अब आइए हम सीधे गज़ल की तरफ आते हैं कि जो गज़ल इनकी ली गई है वो बहुत मशहूर गज़ल है और आम तौर पे इसको लोग जो है पढ़ते भी हैं और गज़लें ये गाई भी गई हैं, सिंगर्स ने भी इसको शोहरत देने में, और बहुत सारी फ़िल्में, बहुत सारी गज़लें ऐसी जो हमारी हिंदुस्तानी फ़िल्मों में भी उनको लिया गया है, तो वहाँ फ़िल्में भी गज़लों को मकबूल करने का एक बहुत बड़ा सबब रही हैं।
तो इसका देखिए, ऐसा कि हमने कहा था कि गज़ल का पहला शेर मतला कहलाता है तो आइए पहले शेर को हम पढ़ते हैं, फिर देखते हैं। तो एक चीज़ यहाँ पर इस बात की भी वजाहत ज़रूरी है कि किसी भी गज़ल को पढ़ने के लिए जो है उसके महारत होनी चाहिए, कोई भी मतन हो, यानी टेक्स्ट कोई भी हो, अगर हम उसकी क़िराअत सही कर लें, उसकी रीडिंग सही करते हैं तो इसका मतलब कि हम उनको सही तरीके से पढ़ लिया और पढ़ने के साथ साथ उसका मफ़हूम कहीं ना कहीं हम पर वाज़ेह हो जाता है, खुल जाता है। लेकिन अगर हम क़िराअत सही नहीं कर सके तो मफ़हूम कुछ का कुछ बदल जाता है, वाज़ेह नहीं होता। एक लफ्ज़ का मतलब दूसरे से जुड़ जाता है और दूसरे एक जुमले का या एक तरकीब का मतलब दूसरी तरकीब से जुड़ जाता है, तो गज़ल को समझने में दुश्वारी होती है। तो कोई भी मतन हो, चाहे वो टेक्स्ट का हो, शायरी का हो, उसको पढ़ने के लिए हमें बहुत महारत की ज़रूरत होती है और सही तरीके से पढ़ना चाहिए। यह गज़ल को समझने की या किसी भी मतन को समझने की अव्वलीन शर्त है कि हम उसकी क़िराअत सही तरीके से करें। तो गज़ल का पहला शेर है जिसको हम मतला कहते हैं कि लाई हयात आए कज़ा ले चली चले। अब देखिए इसको हमने थोड़ा सा पॉज दिया, अगर हम इस तरह इसको पढ़ें कि लाई हयात आए कज़ा ले चली चले तो ज़ाहिर सी बात है यहाँ मतलब वाज़ेह नहीं हो रहा है। लेकिन लाई हयात आए कज़ा ले चली चले, अपनी खुशी ना आए ना अपनी खुशी चले। इसी तरह दूसरा शेर देखिए कि बेहतर तो है यही कि न दुनिया से दिल लगे, बेहतर तो है यही कि न दुनिया से दिल लगे, पर क्या करें जो काम न बेदिल लगी चले। कम होंगे इस बिसात पे हम जैसे बदक़िमार, जो चाल हम चले सो नहायत बुरी चले। हो उम्र खिज़र भी तो कहेंगे बवक्त मर्ग, हम क्या रहे यहाँ अभी आए अभी चले। नाज़ा न हो खिरत पे जो होना है हो वही, नाज़ा न हो खिरत पे जो होना है हो वही, दानिश तेरी न कुछ मेरी दानिशवरी चले। दुनिया ने किसका राह फ़ना में दिया है साथ, तुम भी चले चलो यूं ही जब तक चली चले। और आखिरी शेर यानी मक्ता इसका है, जाते हवाए शौक़ में है इस चमन से Zauq, अपनी बला से बाद सबा अब कभी चले। तो यह गज़ल के अशार हमने पढ़ दिए, इसमें जितने अशार थे। अब आइए इसको एक बार फिर हम देखते हैं, एक पहले शेर को लेते हैं कि शायर ने यहाँ क्या बात कहने की, की कही है, कोशिश की है। तो पहले तो आप ये इसमें काफ़िया देखिए और रदीफ़ देखिए। देखिए गज़ल जहाँ लिखेगी उसके बाईं जानिब जो है काफ़िया ऊपर लिखा हुआ है हरे कलम से और फिर उसके बाद रदीफ़ लाल से लिखा हुआ है, यानी काफ़िये के नीचे उन काफ़ियों की वजाहत कर दी गई है जो गज़ल में इस्तेमाल हुए हैं। और इस गज़ल गज़ल की रदीफ़ है चले, लाई हयात आए कज़ा ले चली चले। यानी कहने का मतलब यह है कि इंसान दुनिया में आता है तो अपनी मर्ज़ी से नहीं आता, उसको लाने वाला कोई ना कोई एक सबब होता है। तो आप या उसकी वजह से हमारी अपनी खुशी नहीं होती और न जाते वक्त अपनी खुशी होती है न आते वक्त अपनी खुशी होती है। शायद दूसरे मिसरे में यही बात कह रहा है कि अपनी खुशी ना आए न अपनी खुशी चले, यानी दुनिया में हमें हमारा अपना इख्तियार नहीं है, हम कहीं ना कहीं पाबंद हैं और ये पाबंदी इंसान पे जो लाज़िम होती है उसकी अच्छाई के लिए भी होती है। अगर इंसान को बहुत आज़ाद छोड़ दिया जाए तो ज़ाहिर बात है आज़ादी एक ज़िम्मेदारी का नाम होता है, ना कि जो है उसको तख़रीबी क़ुव्वत के लिए इस्तेमाल किया जाए या बर्बादी के लिए इस्तेमाल किया जाए। तो यहाँ पर जो इख्तियार इंसान को दिया गया है उस पर कोई नहीं है, बल्कि उसके ऊपर कोई एक ताकत ऐसी है, मुसल्लत है उस पर कि वो उसका एक जबरी जब्र का फ़लसफ़ा है कि आपको अपने ऊपर कोई अख्तियार नहीं है, बल्कि जब आपको जब दुनिया में भेजा जाएगा तभी आएंगे और जब आपको वक्त आएगा तो आपको वापस बुला लिया जाएगा। तो यही शायर कहता है कि लाई हयात आए कज़ा ले चली चले। कज़ा कहते हैं मौत को, हयात कहते हैं ज़िंदगी को। जब ज़िंदगी हमारी थी तो हम यहाँ आगे दुनिया में, अब हमारे आखिरी वक्त है मानी मौत का वक्त हो तो हम यहाँ से अब चले। अपनी खुशी ना आए ना अपनी खुशी चले, यानी आने में और न जाने में हमारा अपना कोई अख्तियार नहीं था, कोई खुशी नहीं थी। अब दूसरा शेर देखिए कि बेहतर तो है यही कि न दुनिया से दिल लगे, बेहतर तो है यही कि न दुनिया से दिल लगे, पर क्या करें जो काम न बेदिल लगी चले। अब यहाँ दिल लगे और दिल लगी, पहले मिसरे में दिल लगे इस्तेमाल हुआ है, दूसरे मिसरे में दिल लगी है इस्तेमाल हुआ है। बेहतर तो है यही कि न दुनिया से दिल लगे, यानी ये अब दुनिया को परखने के बाद, तजुर्बे के बाद ये क्या हासिल हुआ कि दुनिया से दिल नहीं लगाना चाहिए, बेहतर तो यही है।
दिल ना लगे।
लेकिन क्या करें, अगर दुनिया से दिल नहीं लगाएंगे तो हमारी अपनी भी ज़रूरतें ज़रूरतें हैं। दुनिया की में रहना है तो दुनिया की ज़रूरतों को पूरी करने के लिए कहीं ना कहीं उससे दिल लगाना पड़ता है। तो दिल लगे और दिल लगी, पर क्या करें जो न बेदिल, पर क्या करें जो काम न बेदिल लगी चले, यानी हमें दिल लगी दुनिया से लगानी पड़ेगी।
जी।
लेकिन यहाँ पर दानिशमंदी अब यही है कि जितनी ज़रूरत हो दुनिया से उतने ही दिल लगाइए, ऐसा ना हो कि दुनिया की हवस आपके अंदर पैदा हो जाए। देखिए शायद जो पहले मिसरे में कह रहा है कि बेहतर तो है यही कि ना दुनिया से दिल लगे, वो तजुर्बे की बुनियाद पर कह रहा है।
जी।
दुनिया को हम जितनी हासिल करेंगे उतनी ही जो हमारे पीछे पड़ेगी उतनी ही हम परेशान रहेंगे, लेकिन हमें अपनी ज़रूरतें पूरी करने के लिए दुनिया से दिल लगी तो करनी पड़ेगी, यानी दुनिया की ज़रूरतों को, अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए उससे दिल लगाना पड़ेगा। कम हो गए, देखे तीसरा शेर भी देखिए बहुत अच्छा, कम होंगे इस बिसात पे हम जैसे बदखिमार। यहाँ दो लफ्ज़ मुश्किल आया है पहले मिसरे में। बिसात कहते हैं उस कपड़े को या तख्ते को कहते हैं जिस पे चौसर या शतरंज खेला जाता है, बिसात उसको कहते हैं।
जी।
और इसी तरह बदकिमार, बदकिमार कहते हैं कि माने जो जा क्या कहते हैं जुआ खेलने वाला, जुआड़ी को। तो बद पर क्या करें, कम होंगे इस बिसात पे हम जैसे बदकिमार कहते हैं कि दुनिया के को जो बिसात फैला रखी है इसमें हम जैसे जो है बदकिमार बहुत ही कम होंगे, यानी ज़्यादातर तो अच्छे हैं लेकिन हमारे जैसे बहुत कम है जो है जो बुरे बुरी चाल चलते रहे, जो जो चाल हम चले जो चाल हम चले सो नहायत बुरी चले। यानी शायर यहाँ पर यह कहना चाहता है कि दुनिया को हासिल करने के लिए हमेशा हम एक दूसरे को शिकस्त देते रहे। शतरंज या चौसर या किसी भी खेल में हार जीत होती ही रहती है, तो हम दूसरों को हराने के लिए, आप ख़ुद को जीतने के लिए, दूसरों को हराने के लिए कहीं ना कहीं अय्यारी करते रहे, चालाकी करते रहे कि हम दूसरों को मात दे जाए, धोखा दे, फ़रेब दें, उसके साथ जो है बुरे बुरे रवैये से पेश आएँ। तो ये कहते हैं, शायर का कहना यही कि क्या करें हम, ये यानी जो कुछ चाल हम चले यहाँ पर सो नहायत बुरी चले। यानी आखिरी वक्त में शायर को ये एहसास होता है कि हम जब दुनिया में आए थे तो हमारा पूरा रवैया या पूरी एक इंसानी बरादरी पे ये तंज़ है एक तरह से कि इंसान जो आता है दुनिया में तो अपने मफाद के लिए, अपने फ़ायदे के लिए दूसरों को हमेशा धोखा देता रहता है। कहने का मतलब ये है।
और सर ये जो अ, गज़ल में बातें कही गई हैं, जिसकी आप तशरीह कर रहे हैं, ये हमारे सभी बच्चों को ये जानना क्यों ज़रूरी है, ये क्यों समझना ज़रूरी है?
नहीं देखिए, बताया ना, गज़ल में तो हमारे कि अदब से जो है वो ज़हन खुलता है, अदब से हमारी सलाहियत बढ़ती है, ज़हन खुलता है सोचने समझने की, और बहुत सारी वैल्यूज़ होती हैं।
जी। हुँ।
ये वैल्यूज़ इसमें देखिए, दुनिया की बेसबाती पहले ही मिसरे मतलब शेर में है कि दुनिया से दिल नहीं लगाना चाहिए, हमारा अपना कोई अख्तियार नहीं है, अपनी खुशी से ना आते हैं ना अपनी खुशी से जाते हैं, यानी दुनिया एक फ़ना होने वाली, ख़त्म होने वाली नहीं।
जी।
यही बात दूसरे शेर में कही गई है। तीसरे शेर में ये बात कही कि ये वैल्यू की बात की कि हमें अपने अखलाक को अच्छा रखना चाहिए, दूसरों के साथ जो हुस्न सलूक से पेश आना चाहिए, किसी को धोखा नहीं देना नहीं चाहिए। लेकिन हम जब तक जीते रहे आखिर वक्त तक हम यहाँ पर बुरी चाल चलते रहे, लोगों को धोखा देते रहे, फ़रेब देते रहे, जो कि ये हमारे लिए मुसीबत है। जी अगला शेर देखिए, हो उम्र खिज़र भी तो कहेंगे बवक्त मर्ग। खिज़र अलैहिस्सलाम के बारे में कहा जाता है कि एक नबी हैं और ये अब जब से लेकर पैदा हुई और आज तक अभी ये हयात हैं। इन्होंने आब हयात पी रखा है, यानी आप कहते हैं पानी को, हयात तो जानते ज़िंदगी, यानी ऐसा पानी पी रखा है जो इनको ज़िंदा रखे हुई है और ये भूले भटकों को राह दिखाते रहते हैं कहीं भी। तो कहते हैं कि इंसान का दिल इतना लालची हो गया है, दुनिया से इतना लगा लेता है कि अगर हमें उम्र खिज़र भी यानी खिज़र अलैहिस्सलाम की उम्र भी मयस्सर हो जाए, हासिल हो जाए, तो मरते वक्त हम यही कहेंगे कि अभी क्या हमें मिला, हम क्या रहे यहाँ, यानी यहाँ तो हम कुछ भी नहीं रह सके दुनिया में, अभी आए तो और अभी चल दिए।
हुँ। जी। बिल्कुल।
यानी मुख्तसर सी ज़िंदगी, साठ सत्तर साल अस्सी साल की ज़िंदगी भी उसको लगता है कि बहुत मुख्तसर सी ज़िंदगी है। नाज़ा न हो खिरत पे जो होना है, नाज़ा न हो खिरत पे जो होना है हो वही, दानिश तरी न कुछ मेरी दानिश्वरी चले। कहते हैं कि जो कुछ चीज़ हम चलते हैं अपने अपने ऊपर बहुत नाज़ होता है, अपनी अक्ल पे नाज़ होता है, लेकिन ये सब सारी चीज़ें बेकार हैं। हमारी अपनी अक्ल पे नाज़ होता है, दानिश माने कहते हैं अक्लमंदी को। तो कहते हैं ये नाज़ करना नहीं चाहिए, हमें अपने आप पे इतराना नहीं चाहिए, गुरूर नहीं करना चाहिए अपनी अक्ल पे, इसलिए कि इस दुनिया में जो है कोई हमारे हमको कंट्रोल करने वाला कोई और है।
रिमोट कंट्रोल किसी और के हाथ में।
जी।
अगर हम बहुत ज़्यादा आगे बढ़ते हैं तो कहीं ना कहीं हमें दुनिया में उसका नतीजा देखना पड़ता है।
हुँ।
तो कहते हैं दानिश तेरी ना कुछ मेरी दानिशवरी चले। ये शायर कह रहा है कि ना तो तुम्हारी कोई अक्लमंदी चलेगी ना हमारी कुछ अक्लमंदी चलेगी। हम कितने भी अक्ल वाले हो जाएँ, बासलाहियत हो जाएँ, लेकिन उस पर हमें फ़ख्र नहीं करना चाहिए, गुरूर नहीं करना चाहिए। <coughs> आखिरी शेर है कि दुनिया ने किसका राह फ़ना में दिया है साथ, तुम भी चले चलो यूं ही जब तक चली चले। कहते हैं कि इस राह फ़ना की मुराद मतलब दुनिया से है, दुनिया फ़ना होने वाली है, यहाँ जो चीज़ है वो आज है कल नहीं होगी, उसका एक ख़ास वक्त है, जब वक्त ख़त्म हो जाएगा तो सब ख़त्म हो जाएगा दुनिया की।
हुँ।
तो यहाँ जो भी आया बहुत मुख्तसर वक्त के लिए आया है और कोई किसी का साथ नहीं देता, सब एक दूसरे से मिल के अपनी ज़रूरतें पूरी तो करते हैं, लेकिन किसी का दुनिया हमेशा साथ देने के लिए नहीं आए हैं। तो वही बात शायर कहता है कि तुम भी चले चलो यूँ ही जब तक चली चले, यानी तुम भी इसी तरह अपना वक्त गुजारते रहो, जिस तरह से लोगों से हंस मिलजुल के हंस बात करके गुजारते रहो, इसलिए कि जब तक ये दुनिया चल रही है, जब तक चली चलेगा। देखिए चली और चले दोनों लफ्ज़ों का इस्तेमाल कितना है, तुम भी चले चलो यूँ ही जब तक चली चले, यानी इसी तरह हमें अपने वक्त को गुजारना चाहिए अच्छे से।
हुँ।
अब आखिरी शेर देखिए, जाते हवाए शौक़ में है इस चमन से Zauq, अपनी बला से बाद सबा आप कभी चले। देखिए यहाँ दुनिया की लालच, शौक़ कहते हैं आरज़ूमंदी, हवाए शौक़ यानी शायर हम दुनिया में जब तक रहते हैं तो हमें यह रहता है ये भी मिल जाए, ये भी मिल जाए, ये भी मिल जाए।
जी।
और गालिब का शेर है कि क्या कहते हैं वो, चलिए अब ये देखिए नहीं है, तो हवाए शौक़ में इस चमन से तो अपनी बला से बाद सब आप, अब तो हमारा दुनिया से जाने का वक्त आ गया, हमारी आरज़ूएँ पूरी नहीं हुई, अब हम इस दुनिया से रुखसत होने वाले हैं। अब बला अपनी बला से बाद सब आप कभी चले। बात कहते हैं हवा को, सबा माने सुबह की वो ठंडी हवा जिसको पुरवाई कहते हैं। कहते हैं अब ठंडी हवा चलती रहे, हमें उससे क्या भला, अपनी बला से। और देखिए यहाँ एक मुहावरे का इस्तेमाल किया इन्होंने कि अपनी बला से बाद सबा आप कभी चले। तो इस गज़ल में हम देखते हैं पूरी गज़ल में इनकी बहुत ये छः अशार पर सात अशार पर मुश्तमिल गज़ल है और इन्होंने दुनिया की बेसबाती का भी जिक्र किया है, इसमें हुस्न सलूक की भी बात की गई है और दुनिया से दिल ना लगाने की बात की गई है, यानी जो कुछ है वो ख़त्म होने वाला है। ये बहुत आसान ज़बान में ये गज़ल है इनकी और बहुत मशहूर गज़ल है और हम उम्मीद करते हैं कि तालिब इल्मों ने इसको समझ लिया होगा। और इसमें जो ख़ास तौर से गज़ल में जो बात होती है कि उसके गज़ल के फ़न को समझने के लिए मतला है, हुस्न मतला है, ज़ेब मतला है, रदीफ़ है, काफ़िया है, क़ता बंद वगैरह, यह सब इस्तिलाहात उनको होनी चाहिए, इल्म होना चाहिए इस्तिलाहात का। और जो गज़ल के मौज़ूआत हैं, यानी कभी कोई भी एक शेर दूसरे शेर से, इसमें आपने देखा कि सारे मौज़ूआत अलग अलग हैं, कोई भी शेर दूसरे शेर से को समझने समझने में मदद नहीं करता। तो यह गज़ल की बड़ी खूबी होती है। चलिए
बिल्कुल सर और इस गज़ल का जो हर मिसरा है उसमें अ, कोई ना कोई पैगाम छिपा हुआ है हमारे सभी बच्चों के लिए जो इस कार्यक्रम को देख रहे हैं।
जी जी पैगाम तो वही हूँ जी हम
बिल्कुल अ, सर आपका बहुत-बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और इसकी तशरीह करने के लिए हमारे सभी दर्शकों के लिए।
और मुझे उम्मीद है कि आप सबने आज का उर्दू का ये सत्र देखा, आपको बहुत पसंद आया होगा। ज़रूर हमें बताएं कि कैसा लगा आपको ये सत्र और कौन-कौन से टॉपिक्स आप देखना चाहते हैं इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से। और दर्शकों, इस सत्र को यहीं विराम देने से पहले एक विशेष जानकारी आप सभी के लिए NCERT की पाठ्यपुस्तकों से जुड़ी हुई यह जानकारी है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि शैक्षणिक सत्र 2023 से 2024 के लिए NCERT की पाठ्यपुस्तकें पूरे देश में उपलब्ध हैं। फिलहाल आप इन्हें खरीद सकते हैं NCERT के सेल्स काउंटर से, जो नई दिल्ली, अहमदाबाद, बेंगलुरु, कोलकाता और गुवाहाटी में स्थित हैं। और इसके अलावा यदि इन टेक्स्ट बुक्स को आप ऑनलाइन डाउनलोड करके पढ़ना चाहते हैं सॉफ्ट कॉपी या फिर पीडीएफ वर्जन में, तो आप इन्हें डाउनलोड कर सकते हैं दीक्षा प्लेटफॉर्म के माध्यम से। इसके अलावा NCERT की अपनी मोबाइल एप्लीकेशन के ज़रिए भी आप इन्हें पढ़ सकते हैं। और यदि आप ऑनलाइन ऑर्डर प्लेस करना चाहते हैं तो NCERT की जो वेबसाइट है उसे भी ज़रूर नोट डाउन कीजिए। और एक स्पेसिफिक वेबसाइट है जिसके ज़रिए आप ऑनलाइन ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं, W W W dot N C R T books dot N C R T dot G O V dot I N. और इसके अलावा दर्शकों, यदि आप अधिकृत विक्रेताओं यानी ऑथराइज्ड वेंडर्स की जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो आप NCERT की वेबसाइट एक्सप्लोर कर सकते हैं। NCERT की वेबसाइट, वेबसाइट ज़रूर नोट डाउन कीजिए, W W W dot N C R T dot N I C dot I N. एक बार पुनः आप सभी का धन्यवाद करते हैं हमारे साथ उर्दू के इस सत्र में जुड़ने के लिए। कहीं मत जाइएगा क्योंकि कुछ ही समय में हम फिर से हाजिर होंगे जियोग्राफी का एक सेशन लेकर कक्षा नौवीं के सभी विद्यार्थियों के लिए, और पॉपुलेशन हमारा टॉपिक रहेगा। तो देखते रहिए ई विद्या चैनल्स। आदाब।